आप सभी का स्वागत है मैं दिव्य अशुकला आईए वड़ते हैं खास खबर की ओर ग्राम मेड़की में संगीत मैं स्रीमत भागवत कथा का हुआ आयोजन रात्री के समय रामलीला का आयोजन हुआ जिसमें रावण बद के प्रसंग कारिकरम का उद्गाटर अशोग गिरी जिला उपाद्यक्ष भारती जनता पार्टी ने फीता काट कर किया मुक अतिती प्रागी लाल अहरवार पूर विधायक बीजेपी अध्यक्ष युवा नेता आयोज स्रीबास ने की विशिस्ट अतिती प्रमोज चत्रवेदी पारसत पत्रकार वरिष्ट नेता जिला उपाद्यक्ष बीजेपी आरके अहरवार पूर विजिला अध्यक्ष व प्रागिलाल एहरवार ने कहा कि जिस काउं की धर्थी पर कथा होती है वह धर्थी पावन हो चाती है हम सब उसका पूर लाग उठाते हैं अशोग किरी ने कहा रामलीले की माध्यम से समाज में महिलाओं को माता सीता के आदर्स पुरुशों को सिरी राम के आदर्स पर चलने की जरूरत है तबी तेस और समाज तरक्की करेगा प्रमोद चत्रवेदी ने कहा कि हर वर्स रावण बद होता है हमारी बीच में कुछ भी ऐसे रावण जो बुराई के रूप में है उन्हें समाप्त करने की ज़रुदत है आरके अहिरवान ने कहा नगर और मौरानीपुर की जनता अब जाप चुकी है सब लोग मिलकर नया अध्याय सुरू करेंगे आयुष सिरिवास ने कहा कि युवाव को आगे बढ़ चड़कर सावाजिक परिवर्दन में आगे आना पड़ेगा पड़े लेक कर समाच एवं देश की सेवा में आगे आकर अपनी छेत्र का नाम रोशन करें अंत में विजेप गुप्ता ने कहा कि हर चाती समुदाय के ब्यक्ति जागरोख हो चुके हैं आने वाले समय में बड़े बदलाव की ओर दिखाई देंगे सभी का आभार अजे नायक ने ब्यक्त किया सम्वाद अतमों के स्राशपूत के साथ मनी स्राय के रबोट गैतरी विद्या बंदिर रेवन मौरानी पुर में बच्चों के उज्वल भविस के लिए प्रवेश हुआ प्रारम बिध्याले में हिंदी मीडियम और इंग्लिस मीडियम ज्यान के साथ साथ बच्चों को सल्सकारी बनाने का पूर्ण प्रयास सरकार उसे मानिता प्राप्त बिध्याले इसु योग सिक्षक द्वारा बच्चों को सिक्षा प्रदान की जाएगे बिध्याले के संचालक है दीपेश स्रीवास बप्रदाना चारे रगुनंदन गौतम कमजोर बच्चों के लिए एक्स्ट्रा क्लासिस की सुविधाय हैं हवादार कमरे, खेल का मैदान, पुस्तकाले, डिजिटल नॉलेज हीतू कंप्यूटर लैब भी उपलब्ध है पिर तेक माय मासिक टेस्ट के साथ साथ पैरंस टीचर मीटिंग भी होगी बच्चों को आने जाने के लिए बाहन सुविधा भी उपलब्ध है तो आज ही लीजिए गैत्री विद्यमंदिर रेवन महुरानीपुल में एनिमिशन और अपने बच्चों का भविस्य बनाईए उजवल और अधिक जानकारी के लिए 7007021166 और 9695415800 पर कॉंटेक्ट करें